Hello my dear students, welcome to Abhishek tripathi biology. हम लोग molecular basis of inheritance chapter को अभी पढ़ रहे हैं, तीन लेक्चर कंप्लीट कर चुके हैं, आज स्टार्ट करने वाले हैं फोर्थ लेक्चर। अब देखिए इस फोर्थ लेक्चर में हमको मेजरली डिस्कस करना है central dogma of molecular biology के बारे में, और एक एक्सपेरिमेंट है डीएनए को सेमी कंजर्वेटिव प्रूफ करने वाला एक्सपेरिमेंट जो कि meselson एंड stahl ने प्रूव किया था। तो हम लोगों को वो दोनों चीजें डिस्कस करनी है आज के दिन। वैसे आज के दिन हम डिस्कस करने वाले थे Transcription एंड साथ ही साथ में Dna replication, पर ड्यू टू सम रीजन वो अभी हमारा थोड़ा डिले हो जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए आज हम लोग पहले क्या करने वाले हैं, central dogma को कंप्लीट कर लेते हैं, साथ ही साथ हम meselson stahl का एक्सपेरिमेंट कंप्लीट कर लेते हैं, जिसके जस्ट बाद हम लोग शुरू करने वाले हैं Transcription और Dna replication दोनों टॉपिक्स, ठीक है ना। तो चलिए, तो हम लोग पहले आ जाते हैं, बात करने वाले हैं किसके बारे में, central dogma of molecular biology के बारे में। Central dogma of molecular biology. Central dogma of molecular biology is also called as equation of life. इसको बोलते हैं इक्वेशन, इक्वेशन ऑफ लाइफ। तो central dogma of molecular biology is also called as equation of life. याद रखिए लाइफ जो है इसको चलाए रखने के लिए हमें चाहिए मेटाबॉलिज्म। क्या चाहिए? मेटाबॉलिज्म। तो मेटाबॉलिज्म जो है इस प्रोसेस को चलाने के लिए, मेटाबॉलिज्म मतलब sum total of all the chemical reactions taking place in a body. तो किसी की भी बॉडी में जितनी केमिकल रिएक्शन चल रही है ना, सबको मिला के क्या बोलते हैं? मेटाबॉलिज्म बोल देते हैं। अब जो मेटाबॉलिज्म है इसको चलाने के लिए बायो कैटलिस्ट लगता है। क्या लगता है हमको? बायो कैटलिस्ट। आपको पता है कैटलिस्ट कौन होते हैं? जो रेट ऑफ द रिएक्शन को एल्टर कर सकते हैं, या तो बढ़ा सकते हैं या तो घटा सकते हैं। तो ये बायो कैटलिस्ट जो है, कैटलिस्ट का तो बता ही दिया, बायो कैटलिस्ट कौन होते हैं? बायो कैटलिस्ट होते हैं एंजाइम्स। कौन होते हैं बायो कैटलिस्ट? एंजाइम्स होते हैं। और एंजाइम्स के लिए आप लोगों ने सुना होगा ऑल एंजाइम्स आर प्रोटीन्स। एक एक्सेप्शन भी है, राइबोजाइम नाम का enzyme. Ribozyme is a non proteinaceous enzyme. ये एक तरीके का न्यूक्लिक एसिड होता है, ठीक है ना। तो वैसे तो वो बात की जाए तो एंजाइम जो होते हैं वो मेटाबॉलिक रिएक्शंस को चलवाते हैं, और मेटाबॉलिक रिएक्शन जो है वो हमारी लाइफ को मेंटेन करवाते हैं। तो इक्वेशन ऑफ लाइफ में कहीं ना कहीं हमें घूम फिर के क्या बनवाना है? प्रोटीन बनवाना है। चलिए देख लेते हैं एक बार जल्दी से। तो मान के चलिए हमारे पास में एक डीएनए प्रेजेंट है, और कोई आपसे पूछे क्या ये डीएनए अपनी खुद की कॉपी कर सकता है, तो आपको आंसर देना है बिल्कुल। जब डीएनए अपनी कॉपी करता है तो प्रोसेस को नाम दिया जाता है Dna replication. क्या नाम देते हैं हम लोग? Dna replication बोलते हैं।
तो Dna replication प्रोसेस में क्या होने वाला है? डीएनए अपनी खुद की कॉपी बनाने वाला है। अब आगे जाके ये सेम डीएनए क्या करेगा? ये डीएनए जो है ये एमआरएनए सिंथेसिस करवाता है। क्या बनवाता है? एमआरएनए। क्योंकि जब कभी भी डीएनए कोई प्रोटीन बनवाना चाहेगा तो डीएनए डायरेक्टली किसी भी प्रोटीन का सिंथेसिस नहीं करवा सकता। डीएनए को हेल्प लगती है एमआरएनए की। तो डीएनए जो है वो एमआरएनए सिंथेसिस करवाएगा पहले, और प्रोसेस को हम नाम देंगे Transcription. क्या नाम देंगे? Transcription नाम देंगे। और जो एमआरएनए है ये आगे जाके बनवाने वाला है हमारे लिए प्रोटीन। क्या बनवाएगा ये? प्रोटीन बनवाएगा। तो एमआरएनए आगे जाके प्रोटीन बनवाते हैं और इस प्रोसेस को हम लोग नाम देते हैं Translation. तो डीएनए से बन सकता है एमआरएनए, एमआरएनए बनवा सकता है प्रोटीन, और एमआरएनए से प्रोटीन बनने की प्रोसेस को हम लोग नाम देते हैं Translation. पर एक चीज नोटिस करिए, कुछ वायरसेस ऐसे होते हैं जैसे कि हम बोले तो रेट्रोवायरस, एक वायरस है कौन सा? रेट्रोवायरस, या फिर इसका एक एग्जाम्पल मैं आपके सामने लिख देता हूं। एक एग्जाम्पल है एचआईवी, ह्यूमन इम्यूनोडेफिशिएंसी वायरस, जो कि क्या कॉज करता है? एड्स कॉज करता है। अगर हम इस वायरस की बात करें, एचआईवी की बात करें, तो इसके पास जेनेटिक मटेरियल होता है सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए। इसके पास मिलेगा सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए देखने को मिलेगा। अब ये जो हमारे पास सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए वाला एचआईवी वायरस है ना, इस वायरस का जो आरएनए है ये कन्वर्ट हो सकता है डीएनए में। नोटिस करो, क्या डीएनए से आरएनए बन सकता है? बिल्कुल बन सकता है, पर क्या उल्टा आरएनए से डीएनए बनाओगे? बना सकते हैं। कौन बना सकते हैं? यूकैरियोटिक सेल नहीं, प्रोकैरियोटिक सेल भी नहीं, वायरल जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, वायरल नॉन लिविंग जो स्ट्रक्चर्स होते हैं, वो जरूर बना सकते हैं आरएनए से क्या? डीएनए। क्यों? क्योंकि इनके पास मिलता है एक एंजाइम, एंजाइम का नाम है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। क्या नाम है एंजाइम का? रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। मैं लिख देता हूं जल्दी से। एचआईवी जो है इसके पास सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए है और ये सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए से बना सकता है डीएनए। तो आरएनए से डीएनए बनाने के प्रोसेस को बोलते हैं रिवर्स Transcription. और रिवर्स Transcription करवाने वाले एंजाइम का नाम कोई पूछे तो बोलना रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। तो यहां पे नोटिस करो, डीएनए से क्या बना? आरएनए। क्या उल्टा आरएनए से हम डीएनए बनवा सकते हैं? Answer is yes. तो आरएनए से डीएनए बनाने की जो प्रोसेस है वो सिर्फ एचआईवी में या वायरसेस में देखने को मिल रही है, वो भी कौन से वायरस? आरएनए वायरस में देखने को मिल रही है, पक्का। तो आरएनए वाले जो वायरस हैं ये करते हैं कौन सी प्रोसेस? तो आप बोलेंगे ये करते हैं रिवर्स Transcription. तो डीएनए से आरएनए बनाना Transcription, आरएनए से उल्टा डीएनए बनाना इज रिवर्स Transcription. ठीक, एक और चीज नोटिस करो, एमआरएनए से प्रोटीन बनाना Translation, डीएनए से डीएनए बनाना रेप्लिकेशन, है ना। तो मेजरली पढ़ना चाहिए रेप्लिकेशन और Transcription हमको, तो हम जल्दी वो भी पढ़ेंगे। पर पहले हम बात करते हैं कि ये रेप्लिकेशन जो होता है, कौन सी चीज, Dna replication की जो प्रोसेस है, हमने सुना है it is a semi conservative process. तो एक बार समझने की कोशिश करते हैं कि इसका मतलब क्या है। सुनिए, तो हम स्टार्ट कर रहे हैं Dna replication is a semi conservative process के साथ। याद रखिएगा, Dna replication जो है, Dna replication का मतलब होता है डीएनए की कॉपी बनाना। डीएनए की क्या बनाना? कॉपी। कोई पूछे कब बनती है कॉपी, तो आप बोलेंगे ये बनेगी in S phase of cell cycle. तो जो सेल साइकिल होती है उसकी एक फेज है, फेज का नाम है एस फेज। इस एस फेज में डीएनए की कॉपी बनती है, इसको हम बोलते हैं Dna replication. तो सेल साइकिल में एस फेज में डीएनए की क्या बनेगी? कॉपी। एक चीज हमेशा याद रखिए, जब भी डीएनए फॉर्मेशन होगा तो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स में डिफरेंट डिफरेंट साइट में होगा। जैसे कि Dna replication प्रोकैरियोटिक सेल में हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, लिख देते हैं भैया। Dna replication की साइट जो है प्रोकैरियोट्स में, तो प्रोकैरियोट्स का जो डीएनए है वो साइटोप्लाज्म में होता है, इसलिए प्रोकैरियोट में Dna replication कहां होगा? साइटोप्लाज्म में ही होगा। पर हम अगर बात करें यूकैरियोट्स की तो, तो यूकैरियोट्स में आपको याद रखना है, यहां पे Dna replication आपको देखने को मिलेगा न्यूक्लियस में, क्योंकि आपको पता है यूकैरियोटिक सेल के पास न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस में कौन बैठा हुआ है? डीएनए। तो जब डीएनए न्यूक्लियस के अंदर ही है तो रेप्लिकेट करने के लिए बाहर क्यों जाएगा? न्यूक्लियस में ही करेगा। तो Dna replication in eukaryotes takes place in nucleus. अच्छा, अगर माइटोकॉन्ड्रिया में Dna replication करवाना हो तो, तो माइटोकॉन्ड्रिया में मिलता है मैट्रिक्स और मैट्रिक्स में मिलता है डीएनए। तो माइटोकॉन्ड्रिया में मैट्रिक्स के अंदर होता है Dna replication. ऐसा ही सेम हम बात कर सकते हैं किसके लिए? प्लास्टिड्स के लिए भी, क्योंकि उसके पास भी डीएनए है। तो प्लास्टिड का डीएनए मिलता है स्ट्रोमा में। कहां मिलता है? स्ट्रोमा। तो प्लास्टिड में Dna replication कहां होगा? स्ट्रोमा में देखने को मिलेगा, पक्का। अब एक चीज याद रखिए, हमने Dna replication को बोलते हैं सेमी कंजर्वेटिव। Dna replication को हम कैसा बोलते हैं? It is semi conservative. DNA replication, DNA replication is semi conservative.
Semi conservative मतलब गौर से देखिएगा, मान लीजिए मेरे पास में यहां पर एक डीएनए प्रेजेंट है, ये रहा। अब मेरे पास में यहां जो डीएनए प्रेजेंट है, इस डीएनए में ऑब्वियसली कितने स्ट्रैंड्स देखने को मिल रहे हैं? दो स्ट्रैंड्स। एक स्ट्रैंड है फाइव डैश टू थ्री डैश और एक स्ट्रैंड है three dash two three dash to five dash, ठीक है। तो ऐसे मेरे पास डबल स्ट्रैंडेड एक डीएनए प्रेजेंट है। अब जब कभी भी ये Dna replication करने के लिए जाएगा तो इसके दोनों स्ट्रैंड एक दूसरे से अलग होना शुरू होंगे, साथ में रहेंगे कि अलग होंगे? अलग होने लगेंगे। तो देखो डीएनए के दोनों स्ट्रैंड अलग कर देते हैं, ये एक स्ट्रैंड है डीएनए का सेपरेट कर दिया, ये दूसरा स्ट्रैंड है डीएनए का, ये भी सेपरेट कर दिया। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज याद रखिएगा, डीएनए के स्ट्रैंड कभी भी पूरी तरह से ऐसे अलग एकदम से नहीं हो जाते, थोड़ा थोड़ा करके अलग होते हैं। तो अब देखो, मान लीजिए ये डीएनए हमारे पास डबल स्ट्रैंडेड है, इसको हमने रेप्लिकेशन करना चाहे, हम हम क्या चाहते हैं? रेप्लिकेशन करना चाहते हैं, तो डीएनए के दोनों स्ट्रैंड अलग हो जाएंगे और ये जो ओल्ड डीएनए स्ट्रैंड्स हैं इनके ऊपर न्यू डीएनए सिंथेसाइज होगा। मतलब ओल्ड स्ट्रैंड के ऊपर कौन सा डीएनए बनेगा? एक नया डीएनए बनेगा। तो ये भी ओल्ड स्ट्रैंड है, इसके ऊपर भी क्या बनेगा? एक, एक न्यू डीएनए बनेगा। तो क्या ओल्ड डीएनए स्ट्रैंड के ऊपर न्यू डीएनए स्ट्रैंड बनती है? हाँ, इस प्रोसेस को ही बोलते हैं semi conservative Dna replication. क्या बोलते हैं इसको? Semi conservative Dna replication. Dna replication कैसी प्रोसेस है? तो Dna replication is a semi conservative process. कैसी प्रोसेस है बोलना? Semi conservative process. मतलब यहां पे हमेशा एक स्ट्रैंड होगी न्यू और एक स्ट्रैंड होगी ओल्ड। पुरानी स्ट्रैंड के ऊपर हमेशा कौन बनेगा? New strand. तो एक स्ट्रैंड कैसी होगी? ओल्ड, और एक स्ट्रैंड होगी न्यू। और ऐसा स्ट्रैंड या ऐसा डीएनए जिसमें एक स्ट्रैंड पुरानी है एक स्ट्रैंड नई है, ऐसी कंडीशन को बोलते हैं सेमी कंजर्वेटिव डीएनए। अब कौन है जिसने ये प्रूव करके बताया, किसकी वजह से हमें पता चला कि कभी भी Dna replication में एक ओल्ड और एक न्यू स्ट्रैंड साथ में मिलेंगे? ये बताने वाले साइंटिस्ट थे दो। एक साइंटिस्ट का नाम था meselson एंड stahl. क्या नाम है? meselson एंड stahl. और एक और साइंटिस्ट का नाम है टाइलर एटॉल। एटॉल नाम नहीं है, एटॉल होते हैं इनके साथी, तो टाइलर और उनके कोवर्कर्स। अब सुनो, meselson stahl जो है इन्होंने प्रूव किया क्या? Semi conservative nature of DNA. मैं लिख लेता हूं, they proved semi conservative nature of DNA. क्या प्रूव किया इन्होंने? इन्होंने प्रूव किया semi conservative nature of DNA. अब देखिए, meselson stahl ने सेमी कंजर्वेटिव नेचर को प्रूव किया था इन प्रोकैरियोटिक सेल।
कौन सा cell? Prokaryotic cell. Tyler et al ने सेमी कंजर्वेटिव नेचर को प्रूव किया था यूकैरियोटिक सेल में। यूकैरियोटिक सेल, कौन से सेल में? यूकैरियोटिक सेल में। अब प्रोकैरियोटिक सेल में meselson stahl ने जब ये प्रूफ किया था तो कौन सा प्रोकैरियोटिक सेल लिया था? तो आप बोलेंगे इन्होंने लिया था ई कोलाई। क्या लिया था? ई कोलाई। और साथ ही साथ इन्होंने इसको प्रूफ करने के लिए, अपने semi conservative nature of DNA को प्रूफ करने के लिए इन्होंने यूज किया था N14 and N15। क्या है N14, क्या है N15? ये नाइट्रोजन के आइसोटोप्स हैं। ये है लाइट आइसोटोप और ये है हैवी आइसोटोप ऑफ नाइट्रोजन। मैं लिख देता हूं, this is light and this is heavy isotopes of nitrogen. क्यों नाइट्रोजन का क्या लेना देना है भैया डीएनए से? तो आपको याद रखना है डीएनए में मिलते हैं नाइट्रोजनस बेसिस। कौन से बेसिस मिलते हैं? Nitrogenous basis. तो नाइट्रोजन जो है डीएनए का एक पार्ट है। आगे देखिए, टाइलर एटॉल ने यूकैरियोटिक सेल में प्रूव किया था conservative nature, sorry semi conservative nature. तो टाइलर एटॉल ने यूकैरियोटिक सेल के नाम पे लिया था विसिया फेबा। विसिया फेबा होता है फेबा बीन्स या फिर ब्रॉड बीन। ब्रॉड बीन, इन्होंने ब्रॉड बीन में प्रूफ किया था semi conservative nature of DNA replication, पक्का ना? अब याद रखना, ब्रॉड बीन या विसिया फेबा में इन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट को, इस ऊपर वाले स्टेटमेंट को प्रूफ करने के लिए यूज किया था थाइमिडीन, वो भी कैसा? रेडियो एक्टिव। तो ऐसा कौन है जिसने रेडियो एक्टिव थाइमिडीन का यूज किया था to prove semi conservative nature of DNA? Tyler et al. ऐसा कौन है जिसने heavy and light isotope use किए थे नाइट्रोजन के to prove that, uh, DNA semi conservative, DNA shows semi conservative nature? तो ये थे meselson एंड stahl. अब जो एक्सपेरिमेंट डिटेल में पढ़ना है उसका नाम है meselson stahl का एक्सपेरिमेंट। कौन सा एक्सपेरिमेंट? meselson stahl का एक्सपेरिमेंट। मैं लिख लेता हूं, meselson and stahl experiment. Experiment. अब जो meselson stahl का एक्सपेरिमेंट है जो हम डिस्कस करने वाले हैं, इस एक्सपेरिमेंट में कुछ चीजें बड़ी बेसिक सी हैं, आपको अच्छे से याद रखनी है। meselson stahl के एक्सपेरिमेंट में पहली बात तो कौन सी प्रोकैरियोटिक सेल यूज हुई थी? तो आप बोलेंगे ई कोलाई को यूज किया था। किसको यूज किया था? E coli. सेकंड, इन्होंने आइसोटोप्स कौन से लिए थे? तो आप बोलेंगे N14 and N15। इसके बारे में अभी पीछे मैंने आपको बताया है। अब इस एक्सपेरिमेंट के पहले स्टेप में क्या हुआ? सबसे पहले स्टेप में इन्होंने ई कोलाई लिया और उसको N15 medium में ग्रो कराया फॉर सेवरल जनरेशन। ये कौन सा मीडियम है? N15 medium.
और इस N15 medium में किसको ग्रो कराया जा रहा है? ई कोलाई। मैं लिख देता हूं, E coli grown in N15 medium for several generations, for several generations. तो बहुत सारी जनरेशंस तक, कई जनरेशंस तक किसको ग्रो किया गया N15 medium में? आप बोलेंगे ई कोलाई को ग्रो किया गया N15 medium में। अब मीडियम में ये बैक्टीरिया न्यूट्रिएंट को कंज्यूम करेगा और अपना नंबर बढ़ाएगा। नोटिस करिए, इस बैक्टीरिया के पास में ये जो डीएनए है, ये जो बैक्टीरिया है जब ये डिवाइड करना शुरू करेगा तो नंबर इनका बढ़ता जाएगा। मैंने पहले ही मेंशन किया है कि जब जब ये डिवीजन कर रहे हैं तो इनका नंबर तो बढ़ेगा, पर ये डिवीजन जो है वो कितनी जनरेशन तक है? मैंने लिखा सेवरल जनरेशन तक होगा, मतलब एक डिवीजन दो डिवीजन नहीं होंगे, बहुत सारे डिवीजन होने वाले हैं। ठीक है, अब क्या होगा आगे? अब ये जो हमारे पास में N15 medium है, इस मीडियम को मैंने फिर से ड्रॉ कर लिया। अब नोटिस करो इस मीडियम में आपको बैक्टीरिया कम दिख रहे हैं कि ज्यादा? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, ऐसे मैंने बहुत सारे बहुत सारे मैंने क्या बना दिए यहाँ पे, बैक्टीरियाज बना दिए। और जो मीडियम अभी भी यहाँ पे कौन सा है, N15। Notice करो N15 medium में मैंने बहुत सारे बैक्टीरियाज ड्रॉ कर दिए। अब नोटिस करने लायक चीज यह है कि जब कभी भी एक बैक्टीरिया से दो बैक्टीरिया बनते हैं तो बैक्टीरिया के अंदर, इस बैक्टीरिया के अंदर Dna replication होता है, मतलब इस बैक्टीरिया का डीएनए डबल होता है। तो जब ये एक डीएनए से दो डीएनए बन रहे होंगे तो कौन सा नाइट्रोजनस बेस हुआ हो, यूज हुआ होगा? ऐसा नाइट्रोजनस बेस यूज हुआ होगा जिसमें N15 nitrogen मिलता होगा। तो क्या N15 की प्रेजेंस की वजह से इनके डीएनए जो लाइट है कि हैवी है? तो ऑब्वियसली यार N15 medium is heavy, तो जो डीएनए वो भी कैसा होगा? हैवी। अब क्या किया जाएगा? ऐसे डिवीजन बहुत बार हो गया तो मल्टीपल बैक्टीरिया मिल गए। अब इन मल्टीपल बैक्टीरिया के पास में मेजॉरिटी ऑफ बैक्टीरिया के अंदर हमें मिलेगा N15 DNA. तो मान लो मैंने इसको बाहर निकाला, इसके अंदर जो डीएनए है वो डीएनए कैसा है? N15 DNA है, मतलब इस डीएनए के दोनों स्ट्रैंड कैसे हैं? N15 type है। अब तुम पूछोगे आपको कैसे पता, मतलब मुझे कैसे पता कि इस डीएनए के दोनों स्ट्रैंड N15 है? तो इसके लिए एक तरीका इन्होंने बताया था, गौर से सुनिएगा इस तरीके में क्या करना है, नोटिस करो। यहां पे इन्होंने बोला, इन्होंने एक मशीन ली, मशीन का नाम था सेंट्रीफ्यूज। क्या नाम था? सेंट्रीफ्यूज।
इसमें एक प्लेट लगी थी, प्लेट में हमें एक टेस्ट ट्यूब लगानी थी। अब मैंने एक टेस्ट ट्यूब ली, इस टेस्ट ट्यूब में मैंने डाला सीजियम क्लोराइड। क्या डाला? Caesium chloride. Caesium chloride के सॉल्यूशन में मैंने डाला इस बैक्टीरियल सेल को। अब तक मुझे नहीं पता कि ये बैक्टीरियल सेल में जो डीएनए है वो 15 वाला है कि 14 वाला, मुझे पता नहीं है। मैं, मुझे मतलब meselson stahl को पता नहीं था। अब इन्होंने इस टेस्ट ट्यूब में जिस बैक्टीरिया को डाला है, गौर से देखना जरा, इस बैक्टीरिया को, ये बैक्टीरिया कहां गया, आ, ये रहा, हाँ। इस बैक्टीरिया को इन्होंने इस सेल में डाल, इस टेस्ट ट्यूब में डाल दिया। क्या इस बैक्टीरिया के अंदर डीएनए है? बिल्कुल डीएनए है। अब हम इस टेस्ट ट्यूब को फिट करने वाले हैं इस मशीन में। मशीन का नाम है अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज। जैसे इस मशीन में टेस्ट ट्यूब घूमना चालू की, ये मशीन में जैसे टेस्ट ट्यूब ने घूमना चालू किया तो घूमते घूमते हमारा बैक्टीरिया अंदर ही अंदर टूट गया सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से। तो हमारा बैक्टीरिया जब अंदर टूटेगा तो उसका डीएनए क्या हो जाएगा? तुम बोलोगे फ्री। तो ये लो भाई, हमने इसका डीएनए कर दिया फ्री। अब जैसे इस टेस्ट ट्यूब को मैंने अलग बाहर निकाला, अब टेस्ट ट्यूब को मैं यहां से बाहर निकाल रहा हूं, मैंने इस टेस्ट ट्यूब को जैसे ही बाहर निकाल के देखा तो मुझे यहां पे टेस्ट ट्यूब के अंदर डीएनए जो है, डीएनए जो है इस टेस्ट ट्यूब के एकदम नीचे देखने को मिला। टेस्ट ट्यूब कहां मिला? नीचे, टेस्ट ट्यूब नहीं, डीएनए कहां मिला? टेस्ट ट्यूब के एकदम नीचे देखने को मिला। अब रीजन क्या है कि जो डीएनए है वो टेस्ट ट्यूब के नीचे पहुंच गया है? तो बहुत इंपॉर्टेंट रीजन ये है कि सीजियम क्लोराइड जो है N15 जो हैवी नाइट्रोजन है, इसका वजन, इसकी डेंसिटी सीजियम क्लोराइड सॉल्यूशन से ज्यादा है। इस वजह से ये N15 वाला डीएनए, N15 वाला डीएनए कभी भी ऊपर की तरफ नहीं मिलेगा, हमेशा नीचे मिलेगा। पर अगर हम बात करें N14 DNA की तो, तो हमेशा N14 जो है वो हल्का है, लाइट है, इसलिए वो सीजियम क्लोराइड सॉल्यूशन में कहां मिलेगा? ऊपर मिलेगा। पर सोचो अगर एक स्ट्रैंड हो N14 और एक स्ट्रैंड हो N15, एक हो N15 और एक हो N14, तो ऐसी स्ट्रैंड कहां पे मिलेगी? ऑब्वियसली बीच में मिलेगी। क्यों? ना तो ये ज्यादा हैवी है ना ये ज्यादा लाइट है। तो याद रखिएगा इस एक्सपेरिमेंट के बेसिस पर हमें पता चलेगा हर एक सेल का डीएनए कैसा है। अब नोटिस करो, इन्होंने अपने अगले स्टेप में इनमें से एक बैक्टीरिया को उठाया, ये देखो ये रहा, एक बैक्टीरिया को उठाया और इस बैक्टीरिया को पहुंचा दिया एक नए मीडियम में, पुराने मीडियम में, नए मीडियम में, न्यू मीडियम में। अब न्यू मीडियम था N14 type. कौन से टाइप का मीडियम है? N14 medium है, मतलब यहां जो नाइट्रोजन है वो लाइट नाइट्रोजन है। अब जैसे हमारा बैक्टीरिया यहां पे पहुंचा तो क्या इस बैक्टीरिया के पास में डीएनए था? बिल्कुल था। कौन सा वाला? N15। तो यहां पे मिलेगा N15, N15 DNA, दो स्ट्रैंड है, दोनों N15 है, ठीक।
अब जब ये डिवाइड करना शुरू करेगा तो इसको नया डीएनए बनाना पड़ेगा। नया डीएनए बनाएगा तो इसको नया नाइट्रोजन चाहिए, नया नाइट्रोजन में बेस चाहिए, और नए नाइट्रोजनस बेस में क्या मिलेगा? N14 मिलेगा। तो अब नोटिस करो क्या मजा आने वाला है। अब यहां पे जब ये दो नए सेल बनेंगे और जब आगे जाके ये दो नए सेल दो दो और नए सेल बनाएंगे तो इन नए सेल्स में क्या देखने को मिलेगा, पैटर्न नोटिस करिए, बहुत जरूरी है। देखो सबसे पहला, ये जो दो सेल बनेंगे इन दोनों सेल के पास एक एक डीएनए तो कहां से आने वाला है ही, तो एक एक डीएनए तो इसके पास पुराना वाला आएगा उसके पेरेंट से। तो एक यहां व्हाइट डीएनए आना चाहिए, यहां भी एक व्हाइट डीएनए आना चाहिए। पर जो व्हाइट डीएनए आए हैं वो अकेले तो नहीं आए होंगे। व्हाइट डीएनए जब आए हैं तो रेप्लिकेशन के बाद में आए हैं, मतलब रेप्लिकेशन तो यहां हो ही गया। तो जब रेप्लिकेशन इस सेल में चल रहा होगा तो इसने N15 की जगह किसको चूज किया होगा? N14 को, क्योंकि मीडियम में जो नाइट्रोजन है वही तो यूज करोगे, सही बात है ना। आपके फ्रिज में मान लो बटर स्कॉच आइसक्रीम रखी हुई है तो आप मैंगो आइसक्रीम कैसे खाओगे? खाओगे तो बटर स्कॉच ही ना। तो ये जो फ्रिज है, सॉरी ये जो पेट्री डिश है, इस पेट्री डिश में मीडियम कौन सा है? N14। तो नया डीएनए बनाने के लिए मैं N14 ही यूज कर पाऊंगा क्योंकि है ही N14 मेरे पास। तो नोटिस करना यहां पे जो नई डीएनए स्ट्रैंड बनेगी वो कौन से मीडियम की बनेगी? N14 type बनेगी। ऑब्वियसली यहां भी नया डीएनए बनेगा, वो भी कैसा बनेगा? N14। अब क्या होगा, अब जब ये दोनों डिवाइड करने जाएंगे तो यहां भी रेप्लिकेशन होगा, यहां भी रेप्लिकेशन होगा। ये डीएनए रेप्लिकेट करने के लिए अपने दोनों स्ट्रैंड्स को क्या करेगा? अलग। नोटिस करो, एक स्ट्रैंड कैसी थी? ग्रीन, ये लिख लिया, एक थी व्हाइट, ये लिख दिया, एक थी ग्रीन, ये लिख दिया, एक थी व्हाइट, ये लिख दिया। पर अब जब नई स्ट्रैंड बनेगी तो कौन सा मीडियम आएगा? N14। तो N14 medium दिखाने के लिए हम लोग अब नई स्ट्रैंड बनाएंगे ग्रीन कलर से। देख लो भाई, ग्रीन कलर यूज कर लिया, पक्का। अब एक बात बताओ, क्या आपको आपने नोटिस किया कि जब ये नए सेल बन रहे हैं तो इन नए सेल के पास हमेशा एक स्ट्रैंड पुरानी दिख रही है, एक स्ट्रैंड नहीं दिख रही है? नोटिस करो, क्या ये व्हाइट स्ट्रैंड पुरानी है? बिल्कुल है। क्या ग्रीन स्ट्रैंड नहीं है? हाँ। तो क्या एक पुरानी स्ट्रैंड के ऊपर एक नई स्ट्रैंड का सिंथेसिस होता है? हाँ। This is called as semi conservative nature of DNA replication. इसको देख लो, क्या इसके पास व्हाइट स्ट्रैंड है? हाँ। क्या वो पुरानी है? बिल्कुल पुरानी है। कौन सा, कौन सी वाली है वो? 15 वाली। और ग्रीन वाली कैसी है? 14 वाली। तो पुरानी स्ट्रैंड के ऊपर नई स्ट्रैंड बनना, इसे ही तो बोलते हैं सेमी कंजर्वेटिव नेचर। पर एक बात बताइए, हमें तो बैक्टीरिया दिख रहा है, हमें कैसे पता कि इसमें एक स्ट्रैंड पुरानी एक नई है? हम करेंगे ऊपर वाली टेक्निक। हम टेस्ट ट्यूब में इस बैक्टीरिया को डालेंगे, जोर से घुमाएंगे, घुमाने के बाद टेस्ट ट्यूब को ऐसे देखेंगे, अगर ये डीएनए नीचे मिला तो डीएनए 15 वाला है, अगर डीएनए ऊपर मिला तो डीएनए 14 वाला है, और बीच में मिला मतलब, बीच में मिलने का मतलब है एक स्ट्रैंड है 14 और एक स्ट्रैंड है 15। तो हमें एक चीज समझ में आ गई कि जब हमने 15 वाला डीएनए लिया उसको 14 वाले मीडियम में रखा, तो हमें पहला बैक्टीरिया कैसा मिला? पहले बैक्टीरिया में एक स्ट्रैंड पुरानी मिली और एक स्ट्रैंड नहीं मिली। इससे प्रूव होता है that Dna replication is a semi conservative process. समझ गए? अच्छा, इस पे बेसिस पे कुछ क्वेश्चंस आते हैं, वो आपको समझ में आने चाहिए। गौर से देखिए, यहाँ पे क्या-क्या ऑब्जर्व कर सकते हो आप। पहली चीज, ये पहली जनरेशन, ये दूसरी जनरेशन। इस बैक्टीरिया ने जब डिवाइड किया तो एक से कितने बनाए? दो। तो हमेशा बैक्टीरिया एक सेल हो तो कितने बन जाते हैं? दो। दो से बनते हैं चार, चार से बनते हैं आठ, आठ से बनते हैं सोलह, मतलब ये डबल होते जाते हैं। तो कोई आपसे बोले कि एक डिवीजन के बाद कितने बैक्टीरिया मिलेंगे, तो भैया एक डिवीजन के बाद दो बैक्टीरिया मिलेंगे। अच्छा, दूसरे डिवीजन के बाद कितने बैक्टीरिया मिलेंगे? दूसरे डिवीजन के बाद चार मिलेंगे। तीसरे डिवीजन के बाद कितने मिलेंगे? आठ। और चौथे डिवीजन के बाद मिलेंगे सोलह। ऐसे पांचवें डिवीजन के बाद कितने मिलने चाहिए? बत्तीस। मतलब डबल होते जाते हैं बैक्टीरिया, इसे बोलते हैं एक्सपोनेंशियल ग्रोथ। दूसरी बात, जितनी बार बैक्टीरिया डबल होते जाएँगे उतनी बार आप नोटिस करो हर केस में इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट वो हैं जिनके पास एक एन फिफ्टीन है और एक एन फोर्टीन है। तो इंटरमीडिएट यहां कितने हैं? एक, दो, दो इंटरमीडिएट। यहां नोटिस करो कितने इंटरमीडिएट हैं? एक, दो, फिर से दो इंटरमीडिएट हैं। आप नोटिस करिए अगली कितनी भी जनरेशन आप बना लीजिए, हर जनरेशन में आपको दो मिलेंगे इंटरमीडिएट और बाकी सारे के सारे डीएनए कैसे मिलने वाले हैं? बाकी सारे डीएनए आपको मिलने वाले हैं मीडियम जैसे। अब जैसे यहां है एन फोर्टीन मीडियम, तो यहां ज्यादातर आपको मिलेंगे एन फोर्टीन और सिर्फ दो मिलेंगे इंटरमीडिएट। ये आपको फिक्स करना है। तो मैं लिख देता हूं, in each generation, in each generation, in each generation N fourteen, ऊपर वाले की बात हो रही है, इस वाले की, इन ईच जनरेशन एन फोर्टीन अगर आपको कैलकुलेट करने हैं, number of N fourteen is equal to, number of N fourteen is equal to total bacteria minus two. Two क्यों? क्योंकि हर जनरेशन में दो इंटरमीडिएट मिलने वाले हैं। तो दो इंटरमीडिएट आप टोटल में से हटा दो तो आपको एन फोर्टीन वाले बैक्टीरिया मिल जाएंगे। अब बैक्टीरिया पूछ रहा है कि स्ट्रैंड पूछ रहा है, ये भी याद रखना। बैक्टीरिया पूछेंगे तो एक, दो, एन फोर्टीन वाले दो बैक्टीरिया हैं, चार में से दो कौन? एन फोर्टीन। पर एन फोर्टीन स्ट्रैंड पूछा तो, तो चार में से स्ट्रैंड है दो, दो चार और एक पांच और एक छह स्ट्रैंड्स मिलेंगे आपको एन फोर्टीन टाइप की। तो बैक्टीरिया कितने पूछ रहे हैं कि स्ट्रैंड कितनी है पूछ रहे हैं, ये आपको याद रखना पड़ेगा। इसी के साथ जो अभी हमने पार्ट कंप्लीट किया है इसे बोलते हैं meselson एंड stahl का एक्सपेरिमेंट। और इस एक्सपेरिमेंट में हमने प्रूव किया that DNA is a semi conservative DNA shows semi conservative replication, मतलब डीएनए जब भी रेप्लिकेट करेगा तो एक स्ट्रैंड हमेशा होगी पुरानी और उसके ऊपर बनेगी एक नई स्ट्रैंड। पक्का ना? इसी के साथ इस लेक्चर को हम खत्म करते हैं। हम मिलेंगे अब कल के दिन एकदम नए लेक्चर के साथ, और कल हम बिल्कुल इनिशियली स्टार्ट करेंगे रेप्लिकेशन, और रेप्लिकेशन के इमीडिएटली बाद हम लोग पढ़ेंगे Transcription. दोनों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए लेक्चर को गलती से भी मिस मत करना। Thank you so much for joining, bye bye.